सभी व्यूअर्स मेरा नमस्कार। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी English की Strategy शेयर करने के लिए आया हूँ। जो Strategy मैंने अपनाई थी वो आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे दोनों चैनल्स Kapoor खानदान व्लॉग्स और Kapoor GuruKul को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप लोगों को ये बता दूं, आप में से बहुत सारे लोगों को पता भी होगा, जिनको नहीं पता उनको एक बार फिर से बता देता हूं कि जब मैंने English का पहला मॉक टेस्ट दिया था तो मेरे चौदह नंबर आए थे। और जब जो मेरा English का मेंस में स्कोर रहा था, जो मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था SSC CGL का, जिसके थ्रू मुझे अपनी जो पोस्ट थी, जो मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस थी वो मिली है, उसमें मेरा मेंस में English में 190 प्लस स्कोर था 200 में से। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी English की कंप्लीट Strategy शेयर करने के लिए आया हूँ कि मैंने English में बिल्कुल मैं जीरो था, English में मुझे कुछ भी नहीं आता था। हालांकि मैं English Medium स्कूल से ही पढ़ा हूँ, लेकिन मेरी English बहुत ज़्यादा वीक थी और मेरे को एक फियर था English का। तो आज की इस वीडियो में मैं कंप्लीट डिटेल शेयर करूँगा कि मैंने English में क्या Strategy अपनाई और कैसे मैंने English इतनी ज़्यादा Improve कर दी। और इस चीज़ की मुझे बहुत खुशी है कि मेरी English यहाँ से लेकर के बिल्कुल नीचे से लेकर के बहुत अच्छे लेवल तक पहुँच गई थी। और ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी English में इतने ज़्यादा मार्क्स स्कोर करना और English को इतना Improve करना। तो आज की इस वीडियो को अगर आप एंड तक देखोगे तो आपको मेरी पूरी Strategy और सब कुछ पता चल जाएगा कि मैं कैसे कैसे पढ़ा था, किन चीज़ों को मैंने फॉलो किया था, किन बुक से मैं पढ़ा था, सब कुछ आपको डिटेल में बता दूंगा ताकि आप लोगों की हेल्प हो पाए। क्योंकि देखो, एक तो SSC CGL 2020 का मेंस बिल्कुल सिर पर खड़ा है, SSC CGL 2020 का बीस का मेंस आने वाला है, और उसी के साथ साथ अब SSC CGL 2021 की भी नोटिफिकेशन आ चुकी है, तो उसका भी प्रीलिम्स होगा। तो दोनों में English बहुत ज़रूरी है और जितनी ज़रूरी मैथ्स है ना उतनी ज़रूरी English है। English कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा मार्क्स की आती है, क्योंकि जो लोग English Medium के हैं वो जो डिस्क्रिप्टिव का पेपर लिखेंगे उसमें भी तो English ही लिखोगे ना भाई। मैथ्स और English दोनों ढाई सौ ढाई सौ नंबर की तो है, पचास प्लस दो सौ, पचास प्लस दो सौ, लेकिन डिस्क्रिप्टिव भी है सौ नंबर का। और अगर आप वहाँ English में लिखने वाले हो तो उसके लिए भी English आनी ज़रूरी है। वोकैब अच्छी होनी चाहिए, आपकी ग्रामर के रूल्स अच्छे होने चाहिए, यानी कि कुल मिलाकर English का जो रोल है वो मैथ्स से कम नहीं है, मैथ्स से कुछ ना कुछ ज़्यादा ही है। तो लोग English को निगलेक्ट कर देते हैं, तो English को निगलेक्ट नहीं करना चाहिए। और आज की वीडियो में वही सब बात करेंगे कि कैसे English को Improve करना चाहिए, किन बुक से पढ़ना चाहिए। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊंगा कि मैंने क्या सब किया था और मैं किन बुक से पढ़ा था। एक और ज़रूरी बात, अगर आप लोग किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो आप अनअकैडमी यूज़ कर सकते हैं। ये इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर हर हफ्ते SSC के सभी एग्जाम्स के लिए डेडिकेटेड Batches और Test Series कंडक्ट करवाए जाते हैं। इन डेडिकेटेड Batches में आपको SSC के हर एग्जाम के हर सब्जेक्ट का कंप्लीट सिलेबस कवर करवाया जाता है SSC के टॉप एजुकेटर के द्वारा। अनअकैडमी पर हर संडे दोपहर बारह बजे होता है एक SSC Combat, जो कि एक फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट है। जो भी लोग SSC की तैयारी कर रहे हैं उन्हें फ्री स्कॉलरशिप टेस्ट जरूर देना चाहिए। There is a scholarship pool of rupees one crore. जो टॉप थ्री रैंकर्स होंगे उन्हें SSC Plus Subscription मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, और जो बाकी के रैंकर्स होंगे उन्हें अपनी रैंक के हिसाब से स्कॉलरशिप दी जाएगी। अगर आप लोग ये फ्री टेस्ट अनलॉक करना चाहते हैं तो आप मेरा कोड MASTERG को यूज करके फ्री टेस्ट को अनलॉक कर सकते हैं। अनअकैडमी Plus Subscription लेने के भी आपको बहुत से बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि आप अपने घर बैठे बैठे अपने फेवरेट एजुकेटर से अपने शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। आस्क अराउंड फीचर का यूज करके आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं, आप उनसे लाइव इंटरेक्ट कर सकते हैं।
यहाँ पर कोई लैंग्वेज बैरियर नहीं रहता क्योंकि आपको 12 से भी ज़्यादा लैंग्वेजेस में पढ़ाया जाता है और सब कुछ आपको एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में दिया जाता है। आपको पीडीएफ कंटेंट भी प्रोवाइड किया जाता है। अगर आप एक्स्ट्रा discount चाहते हैं तो आप मेरा कोड MASTRG को यूज करके एडिशनल 10% discount पा सकते हैं। अनअकैडमी के सारे लिंक्स आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं English की स्ट्रेटेजी के बारे में कि मैंने किन सब चीज़ों का ध्यान रखा था और मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ आपको। तो मैं ये मानकर चलूंगा कि आप जो भी लोग देख रहे हैं आप बिल्कुल Beginners हैं, आपको बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करनी है English, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी English नहीं आती थी और मुझे बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल जीरो लेवल से उठना था। तो मैं आपके लिए भी वही सेम चीज़ मानकर चलूंगा, उसके साथ आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि भाई English जो है ना, ये भी कहीं ना कहीं प्रैक्टिस का ही खेल है। जैसे बोलते हैं ना कि मैथ्स प्रैक्टिस का खेल है, ऐसे ही English भी प्रैक्टिस का खेल है। तो English में आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो पाए ना उतनी ज़्यादा आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है। जितनी प्रैक्टिस करोगे उतनी आपकी English Improve होगी, उतने आप रूल्स में फ्लुएंट होगे। पहले तो आपको पढ़ना है, पहले आपको अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। जैसे आप ग्रामर के अगर चैप्टर्स पढ़ रहे हो तो वो पढ़ोगे, उसके बाद लेकिन प्रैक्टिस करनी भी ज़रूरी है। तो प्रैक्टिस कहाँ से करें, मेन बात ये आती है। तो जितना ज़्यादा हो सके ना उतना ज़्यादा प्रीवियस ईयर पर फोकस करो। देखो SSC लेवल के जितने भी एग्जाम्स रहते हैं गवर्नमेंट जॉब्स के, उनमें ना प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस रिपीट होने के बहुत हाई प्रोबेबिलिटी रहती है। और अगर सेम क्वेश्चन रिपीट नहीं भी होगा ना तो काफ़ी सिमिलर सा क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं। तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर फोकस करना चाहिए। तो उसके लिए क्या होगा भाई, उसके लिए प्रैक्टिस करनी होगी। प्रैक्टिस कहाँ से करनी होगी, तो मैं आपको बताऊंगा कि मैं किस बुक से प्रैक्टिस करता था, मैं किन बुक से पढ़ता था, कहाँ से ग्रामर के रूल्स पढ़ता था, कहाँ से वोकैब पढ़ता था। तो आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। सबसे पहले आप लोगों को प्रैक्टिस की बात कर देता हूँ कि मैं प्रैक्टिस कहाँ से करता था। तो देखो भाई, ये किरण की बुक आती है English की, इस बुक से मैं प्रैक्टिस करता था। ये बहुत बढ़िया मुझे लगती थी क्योंकि इसमें ना काफ़ी हद तक जो क्वेश्चंस मिलते हैं ना, मोस्टली क्वेश्चन ना आपको प्रीवियस ईयर पर बेस मिलते हैं। और इन एग्जाम्स को क्लियर करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ यही है कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर ही फोकस करना है। मैं हमेशा यही चीज़ कहता हूँ कि अगर आपको कम समय में ऐसे एग्जाम को, ऐसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम को क्रैक करना है तो प्रीवियस ईयर पर फोकस करो आप लोग। अभी आप लोगों को बताऊंगा कि इससे जब मैं प्रैक्टिस भी करता था ना, उसके लिए भी मैंने क्या स्ट्रेटजी रखी हुई थी और कैसे मैं प्रैक्टिस करता था। उससे पहले आप लोगों को कुछ और बेसिक चीज़ें बता देता हूँ। देखो English में मेन क्या चीज़ें होती हैं, वोकैब, ग्रामर और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ये तीन ही चीज़ें रहती हैं English में मेन। सबसे पहले हम बात करते हैं वोकैब की। वोकैब एक ऐसी चीज़ है जो लोगों को ना हवा होता है वोकैब का, लोग बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं वोकैब से और वर्ड्स को रटने की कोशिश करते हैं। तो मैं आप लोगों को कहूँगा कि वोकैब जो वोकैब है ना, उसको आप रटने की कोशिश मत करो, उसको आप अपनी डेली लाइफ से रिलेट करो, ट्रिक से पढ़ने की कोशिश करो। जैसे कि आप लोग अगर हमारी वोकैब प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे, ईशा मैम पढ़ाती है वोकैब, आप देखना इतने बढ़िया तरीके से वो वोकैब पढ़ाती है ना कि भाई साहब आप वोकैब के वो वर्ड्स देख लोगे ना, आप जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे। वो बिल्कुल लाइफ से रिलेट करके आपको बताती है और हर वर्ड को याद करने का एक ट्रिक होता है। अगर आपने उन ट्रिक से अपनी लाइफ से रिलेट करके वोकैब सीख ली तो भाई क्या 500 वर्ड, क्या 1000 वर्ड और क्या 10,000 वर्ड, आप कितने मर्जी वर्ड देख लो, आप जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे। तो आपको भी खुद यही करना है कि आप उन वर्ड्स को ना खुद, जैसे आपने कोई नया वर्ड देखा तो आप उस नए वर्ड को ना अपने हिसाब से भी अपनी लाइफ से रिलेट करके कोई ट्रिक बनाने की कोशिश करो ताकि आप उसको जिंदगी में कभी ना भूलो। अगर आप रटोगे ना तो यार रटने से बड़ी दिक्कत होने वाली है। आप कितने वर्ड्स रट लोगे यार, 500 वर्ड्स रट लोगे, 400 वर्ड्स रट लोगे, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं रट पाओगे और वो भी कभी ना कभी भूलोगे। तो वोकैब के लिए सबसे ज़रूरी मैं ये कहूँगा कि आप अपनी डेली लाइफ से रिलेट करके उनको ट्रिक से पढ़ने की कोशिश करो। अब नेक्स्ट अगर बात करते हैं रीडिंग की, तो देखो रीडिंग के लिए अब कुछ लोग नॉवेल्स पढ़ते हैं, कुछ लोग न्यूज़पेपर्स पढ़ते हैं। आप न्यूज़पेपर्स भी पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, नॉवेल्स भी पढ़ सकते हो, लेकिन मुझे ना बहुत बोरिंग सा लगता है नॉवेल्स। तो खैर मैं पढ़ता ही नहीं, न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ना मुझे थोड़ा सा बोरिंग सा लगता है। तो मैं तो एक ऐप, कोई मतलब एक ऐप डाली हुई थी मैंने अपने फ़ोन में, मैं उसको पढ़ता रहता था, तो उससे रीडिंग बहुत इंप्रूव होती है। आप लोग भी ऐसे कर सकते हो, आजकल तो बहुत अच्छी अच्छी ऐप्स आ गई हैं, आप अपने फ़ोन में कोई ऐप डाल सकते हो और उसकी रीडिंग करोगे तो आपकी रीडिंग भी इंप्रूव हो जाएगी। और उसके साथ साथ आप जब रीडिंग करोगे, कोई न्यूज़ की अगर कोई ऐप है, कुछ क्वेश्चन करंट का पढ़ रहे हो, कुछ भी पढ़ रहे हो, तो उससे आपके करंट भी इंप्रूव होगी और आपकी जीके भी इंप्रूव होगी। मतलब कि एक तीर से आप दो तीन निशाने लगा लोगे, तो ये बहुत बढ़िया चीज़ रहेगी। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि ग्रामर के रूल्स की। अब भाई ग्रामर के रूल्स मेरे को बिल्कुल भी नहीं आते थे, मैं बिल्कुल ज़ीरो था। तो जैसे कि आप लोग हमारी English की प्लेलिस्ट देख सकते हो, मैंने ऑलरेडी बता रखा है, ईशा मैम ने भी पढ़ाया है, वो सब ट्रिक से पढ़ाते थे। उसी के साथ साथ नीतू सिंह मैम की बुक थी, उसको मैं रेफर करता था ग्रामर के रूल्स के लिए। उस बुक से मुझे काफ़ी हेल्प मिलती थी और वहाँ से मैंने ग्रामर्स के रूल्स सीखे। लेकिन अब मेन जो बात आती थी, मेन बात आती थी कि जब मैं मॉक टेस्ट वगैरह लगाता था, एक तो स्कोर मेरा थोड़ा कम ही रहता था स्टार्टिंग में, धीरे धीरे इंप्रूव हुआ। मेन आती थी कि भाई प्रैक्टिस कहाँ से करूँ, क्योंकि सब लोग ये कहते थे कि English की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करो, मैक्सिमम प्रैक्टिस करो। तो प्रैक्टिस के लिए मैंने ये बुक ली थी, इस बुक से मैं प्रैक्टिस करता था। अब इसमें देखो मेन सबसे बढ़िया चीज़ क्या थी कि एक ना हर चीज़ ना चैप्टर वाइज डिवाइड किए हुए थे, जैसे कि सेंटेंस इंप्रूवमेंट अलग हो गया, क्लोज टेस्ट अलग हो गया, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच अलग हो गया, ऐसे अलग अलग चैप्टर्स बनाए हुए हैं इस बुक में। और उन चैप्टर्स के साथ ना अब हर चैप्टर में ना मोस्टली जो आपको क्वेश्चंस मिलेंगे ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे। तो मैं क्या करता था, देखो दो तीन तरीके होते हैं, सबका अपना तरीका होता है। अब इसमें जैसे अलग अलग चैप्टर्स हैं, तो एक तरीका तो यह है कि आप एक चैप्टर उठाओ, पहले उसको खत्म करो, फिर दूसरे चैप्टर पे जाओ, फिर तीसरे पे जाओ, फिर चौथे पे जाओ। नहीं, मैं ऐसे नहीं करता था, मैं सारे चैप्टर्स डेली पढ़ता था। मतलब जितने भी चैप्टर्स हैं, कॉमन एरर होगा, चाहे चाहे क्लोज टेस्ट होगा, चाहे डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच होगा, हर चैप्टर पढ़ता था। हर चैप्टर का थोड़ा थोड़ा, जैसे अगर फॉर एग्जांपल मैं बोलूँ तो मैंने हर चैप्टर के बीस बीस क्वेश्चन पढ़ लिए, या मैंने अगर मेरे पास जो टाइम था उस टाइम के हिसाब से मैं डिवाइड कर लेता था कि अगर मेरे को एक घंटा देना है तो मैं हर चैप्टर को दस दस मिनट दे दूंगा या हर चैप्टर को पाँच दस मिनट दे दूंगा। मतलब कहने का मतलब समझो, मैं एग्जैक्ट मेरे वर्ड्स में मत जाना कि मैंने दस मिनट ही दिए थे या मैंने बीस क्वेश्चन ही पढ़े थे। कहने का मतलब यह है कि जितना भी टाइम है वो आप लोगों को देखना है कि आपके पास कितना टाइम है, आपको कैसे मैनेज करना है। तो मैंने उस समय को उतने में डिवाइड कर लिया था कि मेरे को सारे चैप्टर्स पढ़ने हैं। फिर चैप्टर पढ़ने के बाद मैं उस पेज को या तो फोल्ड कर लेता था ऐसे, या पेंसिल से निशान लगा लेता था, फिर नेक्स्ट डे मैं वहीं से स्टार्ट करता था पढ़ना। अब इसके साथ साथ ये पढ़ना तो है ही, अब जैसे कि मॉक टेस्ट में मैं हमेशा कहता हूँ कि मॉक टेस्ट देना तो ज़रूरी है, लेकिन मॉक टेस्ट देने से ज़्यादा ज़रूरी है उसका एनालिसिस करना। ऐसे ही इसको पढ़ना तो ज़रूरी है ही, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी मुझे क्या लगता था, मैंने एक नोटबुक बनाई हुई थी, तो इसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाती थी कई बार, जो जब मैंने ग्रामर की थी, जब मैंने चैप्टर्स पढ़े थे, जब मैंने मतलब पहले तो मैं एक बार पढ़ा ही था ना चैप्टर्स को, उसके बाद ही तो इसको प्रैक्टिस पे आया था ना। तो जो चैप्टर्स पढ़े थे उसमें कुछ ऐसी चीज़ें थी जो वहाँ देखने को नहीं मिली और यहाँ पे कोई रूल्स में ऐसी कुछ डिफरेंट चीज़ मिल जाए या कुछ एक्सेप्शंस होते हैं, वो एक्सेप्शंस आप जब पढ़ोगे, जो लोग पढ़ते हैं उनको पता होगा कि हर रूल के और हर चैप्टर के कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस होते हैं। ऐसे एक्सेप्शन वाली कुछ चीज़ें मिल जाए या कुछ ऐसा डिफरेंट चीज़ मिल जाए, उसको मैं अपनी उस नोटबुक में नोट कर लेता था और उस नोटबुक से रिवाइज करता रहता था बार बार। इसी के साथ साथ जहाँ मेरे को कुछ ऐसा डिफरेंट चीज़ देखने को मिलती थी उसको मैं किसी कलर के पेन से, जैसे रेड ले लो या ब्लू, कोई भी डिफरेंट कलर के पेन से मार्क भी कर लेता था, ताकि बाद में जब मैं रिवाइज करूँ तो मैं उन इंपॉर्टेंट चीज़ों को पढ़ूँ और मेरा अपना टाइम को ज़्यादा वेस्ट ना करूँ, उन इंपॉर्टेंट चीज़ों को पढ़ूँ और जो मैंने रजिस्टर बना रखा है जिसमें मैंने ऐसी डिफरेंट चीज़ें लिखी हुई हैं उनको पढ़ूँ। क्योंकि देखो इतनी बड़ी बुक को पढ़ना मतलब समय लगता है, टाइम टेकिंग है, तो बार बार आप बहुत ज़्यादा बार नहीं पढ़ सकते, लिमिटेड सा समय है। अगर आप मान लो आप आपका एग्जाम आने वाला है और आपके पास कुछ ही लिमिटेड समय है और आप उस एग्जाम को एम कर रहे हो, तो भाई आप बार बार नहीं पढ़ पाओगे। आपको टाइम भी बचाना है, टाइम मैनेजमेंट भी करना है, कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंसी निकालनी है। तो इसीलिए एक दो बार बुक को पढ़ो और बार बार जो आपने क्वेश्चंस मार्क किए हुए हैं अलग कलर के पेन से या जो रजिस्टर बनाया हुआ है उसको रिवाइज करो। अब देखो प्रैक्टिस के लिए बुक से पढ़ना तो जरूरी है ही, लेकिन उसी के साथ साथ जरूरी है मॉक टेस्ट भी देना। तो मैं मॉक टेस्ट भी देता था और मॉक टेस्ट में मैं क्या करता था, जैसा कि मैंने पहले कई बार बताया कि एनालिसिस करता था, एनालिसिस आप लोगों को करना है, लेकिन एक और क्या मैं डिफरेंट चीज करता था जो मैं आप लोगों को भी सजेस्ट करूंगा कि आप भी कर सकते हो। जैसे मान लो आपका क्वेश्चन आया एंटोसाइनो का आया या वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का आया, वर्ड मीनिंग कुछ भी आया, फ्रेज आया, तो अगर मान लो एंटोसाइनो है, अब उसमें एक क्वेश्चन होगा, एक उसका आंसर होगा। अब जो बाकी के आंसर ऑप्शन तो एक ही ठीक होगा, लेकिन जो बाकी के तीन ऑप्शन होंगे ना, मैं उनका भी मीनिंग सर्च करता था। मैंने एक अलग से रजिस्टर बनाया हुआ था वोकैब के लिए, नोटबुक बना रखी थी, उसमें मैं जितने भी वो डिफरेंट वर्ड्स मुझे दिखते थे, आप मॉक टेस्ट दोगे तो आपको बहुत सारे डिफरेंट वर्ड्स देखने को मिलेंगे, तो उन वर्ड्स को मैं उन वर्ड्स को नोट डाउन करके उनका मीनिंग सर्च करता था और उनको फिर वैसे ही डेली लाइफ से रिलेट करके उनका मतलब निकालता था। यानी कि आपको जितने भी वर्ड्स देखने को मिल रहे हैं, आप जितनी ज़्यादा वोकैब इंप्रूव कर सकते हो उतनी अपनी वोकैब इंप्रूव करो, और जितने भी आपको वर्ड्स देखने को मिलते हैं ऑप्शंस में भी, आप उनको भी नोट डाउन करके उनका भी मीनिंग सर्च कर सकते हो, ताकि कल को क्या पता एग्जाम में, अब आपका जो क्वेश्चन दे रखा था हो सकता है वही रिपीट हो जाए एग्जाम में, लेकिन ये भी तो हो सकता है कि जो ऑप्शन में से था क्या पता वो चीज़ भी तो रिपीट हो सकती है आपके एग्जाम्स में। तो वोकैब आप जितनी ज़्यादा इंप्रूव करोगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। इसी के साथ साथ English का पेपर अटेम्प्ट करते समय, जब मैं English का पेपर अटेम्प्ट करता था, मॉक टेस्ट भी देता था और जब एक्चुअल एग्जाम भी मैंने अटेम्प्ट किया, तो आप ना एलिमिनेशन मेथड आपके बहुत काम आता है। जैसे अगर आप एंटोसाइनो निकाल रहे हो या पी क्यू आर एस कर रहे हो, कुछ भी क्लोज टेस्ट कर रहे हो, तो एलिमिनेशन मेथड बहुत काम आएगा। अगर आप सीधा डायरेक्ट आंसर पर नहीं पहुंच पा रहे तो आप एलिमिनेट करो कि यार ये वाला ऑप्शन तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ऐसे एलिमिनेट करके आंसर्स निकालोगे तो आपको काफी हेल्प मिल जाएगी। और English से ना आप लोग डरो मत। हिंदी मीडियम वाले जितने भी लोग हैं ना, मैं उनको देखता हूँ, उन्होंने तो भाई साहब वो इतना डरते हैं ना English से, सब नहीं डरते लेकिन बहुत मतलब काफ़ी मेजोरिटी ऐसी होती है जो डरते हैं English से और उन्होंने हवा बना रखा होता है। English कुछ भी ऐसा हवा नहीं है। मैं भी बहुत डरता था, मैं English Medium का होते हुए भी बहुत डरता था, लेकिन जब मैं पढ़ा और धीरे धीरे मेरी English इंप्रूव हुई, मुझे बिल्कुल भी डर नहीं लगने लगा। और अब तो मतलब मैं बहुत ही मेरी काफ़ी, अब मैं क्या कहूँ, लेकिन मेरी English काफ़ी अच्छे लेवल की हो चुकी थी। बस मैं यही कहूँगा आप लोगों को कि जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस हो पाए उतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करो।
कुछ भी चीज़ मत सोचो कि इसको छोड़ देते हैं, आपको कुछ भी नहीं छोड़ना, आपको हर चीज़ पर फोकस करना है। वोकैब भी अपनी इंप्रूव करनी है। रीडिंग के लिए भी मैंने आपको बताया कि आप ऐप, कोई भी ऐप डाल सकते हो अपने फ़ोन में जिससे आप न्यूज़ भी पढ़ पाओगे, उससे आप जीके भी इंप्रूव होगी, करंट भी इंप्रूव होगी और आपकी English रीडिंग तो इंप्रूव होगी होगी। और प्रैक्टिस के लिए भी आप लोगों को बता दिया, ग्रामर के लिए बता दिया। कुल मिलाकर ये सब चीज़ें हैं जो मैंने फॉलो करी थी और इन सब चीज़ों की वजह से मैं इतना अच्छा score कर पाया English में। इस बुक का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग जाकर देख सकते हो। एक बार देख जरूर लेना, लेनी हो ना लेनी हो वो आपके ऊपर है, आपकी मर्जी है, लेकिन बुक देखने में आपका कुछ नहीं जाता। आपको कोई भी डाउट आता है, कुछ भी आप पूछना चाहो हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। हमारे Instagram, Telegram सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे दोनों चैनल्स Kapoor खानदान ब्लॉग्स और Kapoor GuruCool को सब्सक्राइब कर दो। ठीक है, फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में।